तो यह जो स्पिकर आप देख रहे हैं यह भी आउजा का ओरिजिनल स्पिकर है और यह 220 वाले बॉक्स में लगता है 15 इंच का है 208 का और 8 ओम्स का है यहां से तो वह ऐसी लग रहा है लेकिन जब मैं इसको गुमाऊंगा पीछे तो आप देखिएगा आप देख सकते हैं यह स्टिगर नहीं लगा हुआ है जो भी कंपनी से लग के आता है स्पिकर उसमें ऐसी मैगनेट में ऐसे स्टिगर चिपका होता है लेकिन ध्यान दीजिएगा हमेशे डिलर्ट समान लीजिए तो सही रहेगा दूसरे कैसे कर रहे हैं नहीं मालूम और अगर आप अलग से खरिदते हैं स्टिगर तो मैगनेट में स्टिगर अलग रहता है जो ब्लू कलर रहता है शायद तो यह अगर आप बॉक्स खोलें आपको ऐसा स्टिगर दिखें तो समझी और यह कॉपी नहीं है और बढ़ी है और इस साइट से भी थोड़ा देख लेतें इस पाइडर साइट से भी और पर्दा साइट से भी तो यह और इस स्टिगर इसमें नहीं लग रहते है क्योंकि कंपनी इसको बॉक्स में डाल के जाती है आप अलग से खड़ते हैं स्टिगर अगर अलगे रहते हैं जो बड़े से कलरफुल वाले यह इसका स्पैडर है जैकि यह बढ़िया एक नंबर तो आप यह आउजा का 200 वाट है आप लोकल कंपनी के 300 वाट से आराम से इसका टकर करा सकते हैं दीजे में भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं और बड़िया है और यह वाले स्पिकर है आउजा के 220 में लगा जो रहता है वही वाला तो मेरे पास आया था मैं सोचा आपको दिखा दूँ और हमेशा डीलर से ही समान परचेस करें तो इस नहीं रहेगा डीलर सर्टिफिकेट मांगें कि भाईया दिखाओ हमको ओरिजनल दे रहे हो की कापी डीलर की जरूर सर्टिफिकेट देख लें उसके बाद ही समान खरीदे मार्केट में बहुत सारे लोग कापी कर रहे है ध्यान रखे तो मैं आपको बता दूँ यह कि यह भी ओरिजनल स्पिकर है पर यह स्पि कर दो मैं आपको बता दूँ दे में आपको बता दूर अपको बता दूर मैं बता दूर बता दुछ भ्वार